जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आप सभी को यह बताने वाले हैं कि बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेडमैन की एक नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो रहा है। अब इस भर्ती के लिए कौन-कौन बच्चे फॉर्म को भर सकते हैं, एज क्या रहने वाली है, बहुत ही बड़ा मैटर करता है कि आखिर एज क्या रहेगी। 18 साल से लेकर कितने साल तक के बच्चे फॉर्म को भर सकते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। और दूसरी चीज़ बात करेंगे कि क्या टेंथ पास तो हम हैं, क्या प्लस में कोई एक्सपीरियंस चाहिए या फिर सिर्फ टेंथ पास बच्चे फॉर्म भर सकते हैं या फिर कोई एनएसक्यूएफ लेवल चाहिए। सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। और साथ ही हाइट के बारे में बताएंगे, क्या अब की बार हाइट 160.7 सेंटीमीटर रहेगा या फिर आप सभी की हाइट यहाँ पर एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रहने वाली है। ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में बात करेंगे और सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप सभी अप्लाई कब से कर सकते हैं, शॉर्ट नोटिफिकेशन आप सभी का कब रिलीज होगा, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हम बात करें मेरे दोस्त, तो बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेडमैन की यहाँ पे लगातार हर एक साल भर्ती आ रही है। ठीक है, यह बात यहाँ पे सत्य है। पहली भर्ती आई आप सभी की यहाँ पे सत्ताईस सौ अठासी पोस्ट और दूसरी भर्ती आई यहाँ पे इक्कीस सौ अट्ठावन पोस्ट। ध्यान दीजिएगा, इक्कीस सौ अट्ठावन पोस्ट। अब तीसरी भर्ती आ रही है करीब यहाँ पे दो हजार प्लस पोस्ट। ठीक है, अगर इस प्रकार से हम बात करें मेरे भाई, तो आपकी जो है 2000 प्लस पोस्ट भर्ती आ रही है, इस भर्ती में अब की बार जो अब की बार भर्ती आ रही है, इसका जो Selection Process रहने वाला है उसमें भी बदलाव होगा। बदलाव ये होगा, पहले बार आप सभी का यहाँ पे एग्जाम करवाया जाएगा, उसके बाद आप सभी का पीईटी और पीएसटी होगा, मतलब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। ठीक है, उसके बाद आप सभी का यहाँ पर ट्रेड टेस्ट होगा, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद आप सभी का यहाँ पे ट्रेड टेस्ट होगा, फिर आप सभी का यहाँ पे मेडिकल होगा और फिर आप सभी का यहाँ पे डीवी भी हो जाएगा। इतना प्रोसेस के साथ आप सभी गुजरना पड़ेगा, तब आप सभी को यहाँ पर बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेडमैन की जॉब मिलेगी। और ऐसे नहीं मिल जाएगी। जब आप सभी ये सारी चीजें कर लेंगे, फिर आप सभी को देखा जाएगा कि आप सभी ने रिटर्न एग्जाम में कितना नंबर लेकर आए हो, उसी के बेसिस पर आप सबकी कट ऑफ बनेगी और फिर आप सबको यहाँ पे सिलेक्शन दिया जाएगा। ठीक है, इतना लंबा प्रोसीजर आप सबके साथ होने वाला है अगर आप सभी बीएसएफ ट्रेडमैन के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कौन कौन बच्चा फॉर्म को भर सकता है। देखिए, अगर आपकी एज यहाँ पे 18 साल से लेकर 25 साल के बीच में है तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपको यहाँ पे एज में 5 साल का छूट मिलेगा। अगर आप ओबीसी हैं तो आप सभी को यहाँ पे एज में 3 साल का छूट मिलेगा। ठीक है, ये बात यहाँ पे फिक्स हो गई। चलिए, ये बात हो गई। अब हम बात कर लेते हैं हाइट को लेकर। तो हाइट आप सभी की वहां यहाँ पे 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ठीक है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट जनरल, ओबीसी और एससी का होना चाहिए। एसटी का यहाँ पे 160 सेंटीमीटर रहेगा तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। ये यहाँ पे मैंने आपको फिजिकल बता दिया। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि आप सभी का जो एग्जाम होगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम आप सभी का यहाँ पे एग्जाम ही होने वाला है। ठीक है, तो एग्जाम में कैसे क्या होगा ध्यान दीजिएगा। एग्जाम में आप सभी से यहाँ पर 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, वो भी 100 नंबर का रहने वाला है, जिसमें आप सभी का निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। बिना निगेटिव मार्किंग का आपका यहाँ पे एग्जाम होने वाला है। ठीक है, 100 क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, 100 नंबर का रहने वाला है। अगर हम बात करें अगर हम बात करें तो ये क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पर टेंथ के बेस पर पूछा जाएगा, मतलब 10वीं के क्वेश्चन आप सभी का रहने वाला है।
मैथ आएगा, रीजनिंग आएगा, जीके आएगा और आपका हिंदी आप आने वाला है। मतलब इन सौ क्वेश्चन में मैथ, रीजनिंग, जीके, हिंदी मिलाकर सौ क्वेश्चन आप सभी से पूछा जाएगा, ठीक है। टाइम आप सभी को यहाँ पे दो घंटे का मिलने वाला एग्जाम में। एग्जाम आप सभी के यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से होगा और टीसीएस एजेंसी आपकी एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट करवाएगी, ठीक है। अब ये सारी चीजें हो गई। अब जैसे आप सभी एग्जाम क्वालिफाई करेंगे फिर आप सबका फिजिकल होगा। फिजिकल की बात करें तो आप सभी से यहाँ पे पाँच किलोमीटर रनिंग करवाई जाएगी। आप सबको यहाँ पे पाँच किलोमीटर रनिंग करना पड़ेगा, जो कि चौबीस मिनट के अंदर रनिंग को क्वालिफाई आप सभी को करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आप सभी की हाइट नापी जाएगी 165 सेंटीमीटर और आप सभी का चेस्ट यहाँ पे सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद जैसे आप सभी ये सारी चीजें कर लेते हैं फिर आप सभी का वेट मापा जाएगा। कम से कम आप सभी का वेट पचास केजी होना चाहिए, ज़्यादा कितना भी हो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। ये चीजें हो गई यहाँ पे। अब देखिए, आप सभी जिस भी ट्रेड के लिए फॉर्म को अप्लाई किए रहेंगे, जैसे ट्रेडमैन का पोस्ट रहता है जिसमें कुक भी रहता है, वाटर कैरियर, वाशरमैन, बार्बर, बहुत सारे सफाई कर्मचारी, बहुत सारे पोस्ट रहती हैं। अब जिस पोस्ट के लिए आप सभी फॉर्म अप्लाई किए रहेंगे उस पोस्ट में आप सभी का यहाँ पे ट्रेड पूछा जाएगा, मतलब कि आप सबसे ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा। जैसे मान लेते हैं एग्जांपल तौर पे आप कुक के लिए फॉर्म को अप्लाई किए तो कुक में आप सभी से पूछा जाएगा आप सभी को रोटी बनाना आता है, नहीं आता, लेकिन आपको रोटी बनाना सीखना पड़ेगा पहले से, ठीक है। आप सबसे यहाँ पे रोटी बनवाएंगे, ठीक है, रोटी बेलवाएंगे भी, बनवाएंगे भी, और थोड़ा बहुत मतलब आपको ट्रेड के बारे में नॉलेज होना चाहिए। आप सभी यहाँ पर ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई कर पाओगे, ठीक है। चाहे आप सफाई कर्मचारी से हो, चाहे आप वॉशरमैन से हो, चाहे आप सभी कुक से ही क्यों ना हो, ठीक है। आप सभी को यहाँ पे कम से कम ट्रेड के बारे में नॉलेज होना चाहिए, तभी आप सभी इस भर्ती में सिलेक्शन पा सकते हैं। तो मेरे दोस्त, फिजिकल के बाद आप सभी का ट्रेड होगा और ट्रेड जैसे आप सभी क्वालिफाई कर लेंगे फिर आप सभी का यहाँ पर डीवी होगा उसी दिन, ठीक है। डीवी में आप सभी फॉर्म भरते समय जो भी डॉक्यूमेंट लगाएंगे वही आपको लेकर जाना है। अभी मैं बात करूंगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगाना है, ठीक है। और जैसे आप सभी ये कर लेते हैं फिर आप सभी का, जैसे आप सभी इतना कर लेते हैं फिर आप सभी का यहाँ पर होगा मेडिकल। तो मेडिकल की अगर बात करें मेरे दोस्त, तो मेडिकल आप सभी के ऊपर नहीं रहता, जो भी है अपना शरीर लेकर आप सभी पहुंच जाना। आप सभी अगर आपके अंदर कोई कमी नहीं रहेगी तो आप सभी यहाँ पर मेडिकल भी पास कर जाओगे, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। मेडिकल होगा, फिर आप सभी के यहाँ पे कट ऑफ आएगी, कट ऑफ आएगी आपके एग्जाम के बेसिस पर, ठीक है। जितनी वैकेंसी रहेगी उतने ही बच्चों को यहाँ पे सिलेक्शन दे दिया जाएगा। ये Selection Process रहता है। अब हम बात कर लेते हैं कि क्या क्वालिफिकेशन है, कौन कौन बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। देखिए, अगर आप यहाँ पे टेंथ पास हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर आपने दसवीं कर रखी है तो आप फॉर्म भर सकते हो, लेकिन यहाँ पे लेकिन भी शब्द लगा है, मतलब बट लगा है, बट अगर आप टेंथ पास हैं और आप जिस ट्रेड के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, जैसे मान लेते हैं आप सफाई कर्मचारी के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, तो आपको सफाई कर्मचारी के अकॉर्डिंग आप सभी के पास यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यहाँ पे होना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, दो साल का वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए सफाई कर्मचारी से। आप सभी कहीं से बनवा सकते हो, चाहे आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज से बनवा लीजिए, स्कूल से बनवा लीजिए, या फिर किसी संस्था से बनवा लीजिए, मतलब कहीं से बनवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और उसी प्रकार से अगर आप यहाँ पे कुक के लिए फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो कुक के लिए भी यहाँ पर आप सभी के पास बात करें तो यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट रहने वाला है, ठीक है। चाहे जहाँ आपसे बनवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। कुक के लिए भी यहाँ पे दो साल का वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट चल जाएगा। अब मेरे बहुत सारे भाई कहेंगे कि पिछली बार जो भर्ती आई हुई थी इसमें N S Q F level five का सर्टिफिकेट मांग रहे थे, क्या अब की बार नहीं मांगे? तो ऐसा नहीं है मेरे भाई, देखो क्या है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि नई भर्ती आ रही है। जब शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी होगा तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको जानकारी दूंगा। लेकिन अभी जो मुझे यहाँ पर जानकारी मिली है, यही मिली है कि N S Q F level first का जो सर्टिफिकेट है वो आगे आने वाली भर्ती में नहीं लगेगा, ऐसा मुझे सुनने को मिल रहा है। लेकिन बाकी कैसे क्या होगा ये Full Notification आने के बाद मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा। लेकिन 50% है लग सकता है और 50% है यहाँ पर नहीं लगेगा, ठीक है। क्योंकि नहीं लगेगा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पिछली बार इससे जो भर्ती आई थी उसमें एक्सपीरियंस पर ही काम हो गया था। लेकिन इस बार जो N S Q F level first certificate मांग लिया गया है, इसी के इसी के लिए जो भर्ती है ये कोर्ट में चली गई थी, ठीक है। लेकिन इसको चलते हो सकता है बीएसएफ सर्विस का खत्म कर दे, मतलब N S Q F level खत्म करके दो साल का एक्सपीरियंस ही सिंपल तरीके से मांग ले, ऐसा हो सकता है, ठीक है। बाकी नहीं भी होगा तो आप सभी के पास यहाँ पे N S Q F level first का सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर मांग लेते हैं तो, ठीक है। तो इसलिए आप परेशान मत होइए मेरे भाई, भर्ती आने दीजिए। और आपको करीब यहाँ पे दो हज़ार प्लस पोस्ट देखने को मिलने वाला है। और इस भर्ती का अप्लाई जो है मेरे दोस्त वो आप सभी का फरवरी दो हज़ार चौबीस में स्टार्ट होने की पूरी पूरी संभावना है। अब फरवरी में चाहे शुरू में स्टार्ट हो जाए चाहे लास्ट में शुरू हो जाए, लेकिन फरवरी में ही आप सभी का अप्लाई यहाँ पे शुरू हो सकता है, ठीक है। तो ये बहुत ही लेटेस्ट अपडेट है आप सभी के लिए, तो आप सभी यहाँ पर तैयार हो जाइए। अब हम बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट को लेकर के कौन कौन से महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट आप सभी के लगने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा, डॉक्यूमेंट की जब बात आती है तो बहुत सारे भाई सुनने लगते हैं। देखिए आपके पास यहाँ पे टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपने ट्वेल्थ कर रखी है ट्वेल्थ की मार्कशीट भी आप सभी लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप सब जिस स्टेट के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हो उस स्टेट का आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, दो साल का। उसके बाद आप सभी के पास आधार कार्ड होना चाहिए। आधार कार्ड नहीं है तो वोटर आईडी, पैन कार्ड कोई भी चल जाएगा, लेकिन आपके पास एक आईडी प्रूफ होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप सभी के पास कम से कम यहाँ पे दो फोटो होना चाहिए पासपोर्ट साइज का, ठीक, ये हो गया। बाकी एस सी एस टी अगर आप सभी फॉर्म फिलअप करें, आप सबके पास यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। और मैं जो बता रहा हूँ ये ऑनलाइन अप्लाई करते समय लगेगा, ये ऑनलाइन अप्लाई करते समय लगेगा, ठीक है। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप बनवा लीजिए इतना डॉक्यूमेंट। अगर आप ओबीसी एससी एसटी है तो आप सभी को यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप जनरल से हैं तो आप सबको यहाँ पे, मतलब अगर आप जनरल से हैं और आपने अगर ईडब्ल्यूएस बनवा रखी है तो आप सबको यहाँ पे ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद ये सारी चीज़ें हो गई। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि अगर आप सभी, मेरी बात ध्यान सुनिएगा, अगर आप सभी यहाँ पर कोई भी हो, चाहे एससी चाहे एसटी चाहे ओबीसी चाहे ईडब्ल्यूएस, तो आप सभी को यहाँ पे निवास प्रमाण पत्र भी लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो निवास भी आप सभी बनवा लीजिए। उसके बाद यहाँ पर बस इतना ही आप सबका लगने वाला है, बाकी अन्यथा कुछ नहीं लगेगा। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है या फिर आपके पास डिप्लोमा है कोई अदर में क्वालिफिकेशन, तो वो भी आप सभी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अगर भर्ती की बात करें, भर्ती आप सभी के सिर्फ और सिर्फ टेंथ पास के लिए है, मतलब अगर आप दसवीं पास हैं, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म भर सकते हैं। अदर में अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो उसे भी आप सभी यहाँ पर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है।
ये सारी चीज़ें आपके साथ यहाँ पर होने वाली है। फिलहाल मैं आशा करता हूँ आप सबको सारी चीज़ समझ में आ गई होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि आप सभी की जो भर्ती है फरवरी 2024 में देखने को मिलने वाला है। और जैसे इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आता है, और शॉर्ट नोटिफिकेशन जो है मेरे दोस्तों आप सभी को जनवरी में ही देखने को मिल सकता है, ठीक है। जैसे जो कुछ होगा मैं आपको आगे आने, आने वाले समय में अपडेट करता रहूँगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना मेरे दोस्त, क्योंकि आगे भी आप सबको इस तरीके से अपडेट हमेशा मिल सके, ठीक है। तो मिलता है सभी नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।